मैं तटस्थ होके कहूं तो भारत पर जब जब विदेशी आक्रांताओं ने आक्रमण किया, बाबर तो बाद में आया, इसके बाबा नाना भी आए भारत, उन्होंने भी कहा कि भाई कुछ यहां भी लूट का माल मिल जाए तो, और तमाम लोग आए। जितने भी लोग आए भारत, उनमें सबसे ज्यादा बहादुरी से अगर कोई लड़ा भारत की रक्षा के लिए, अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए, तो वो हमारा दलित था, वो हमारा पिछड़ा था। इसलिए इतिहास को तोड़िए मरोड़िए नहीं ना। वहां से मार्शल कौमें आई हैं जिन्होंने मुकाबला किया, दो दो हाथ किए, पटकनी दी और कहीं हार गए ताकत के आगे तो फिर उठ के खड़े हुए। वो दलित थे, वो पिछड़े थे। गजनी लूट के लौट रहा था सोमनाथ का मंदिर, गजनी को के लाव लश्कर को अपनी शक्ति और सामर्थ्य के साथ लूट लिया रोककर। किसने? वो हमारे पिछड़े थे। इसलिए ऐसे चीजों को खराब मत करिए। जिसके साथ भी अन्याय हो रहा है उसके लिए अब संविधान है, कानून है, व्यवस्था है, ठीक है। और ये बात जो आलोक ने कही अच्छी है, हम भारत ने ही ये व्यवस्था की है अपने भाइयों के लिए कि हम उनके हित और उनके संरक्षण के लिए विशेष प्राविधान जो संविधान में किए थे वो आज तक जारी है। इसीलिए अदालत के साथ बड़ी मोहब्बत की बात हो रही हो देश में, अच्छी बात है, होना चाहिए, अदालत से मोहब्बत रहनी चाहिए। लेकिन एक बात कहूं, मैंने कहा मुझे ये चीजें याद रहती हैं और वह आंख से होते देख लूं तो वो चीज जिंदगी भर मेरे दिमाग में रहती है। शाहबानो पर जब फैसला आया था तो सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग छोटी थी क्या तब? नहीं ना, इतनी बड़ी थी, उसकी हैसियत, उसका मयार उतना ही बड़ा था। क्या नहीं हुआ? सुप्रीम कोर्ट के जजेज के पुतले फूंक दिए। भारत में शायद पहली बार हुआ हो कि जजेज के पुतले फूंक गए हो, नेताओं के फूंकते हैं। मोइन भाई, पार्लियामेंट में बहस हुई, आरिफ मोहम्मद खान ने पहले राजीव गांधी का विचार दूसरा था, तो आरिफ मोहम्मद खान ने उस फैसले के पक्ष में जोरदार भाषण दिया।
रात में कुछ मुस्लिम धार्मिक लोग राजीव गांधी से मिले, उन्होंने राजीव गांधी को समझाया, कहा हम लोग आपके खिलाफ हो जाएँगे, आप मुस्लिम महिलाओं के चक्कर मत पड़िए, केवल पुरुषों को देखिए, हम ही लोग वोट के खुद मुख्तार हैं। राजीव गांधी तो नौसिखिया थे उस वक्त राजनीति में, तो बोले ठीक है, अब आप जैसा कहे तो वैसा कर देते, कल हम लाइन बदल देते पार्लियामेंट में। उनके लिए लाइन बदलना ऐसा जैसे मोबाइल में सिम कार्ड बदलना टाइप का उनको लगा होगा। अगले दिन पार्लियामेंट में उन्होंने बदल दिया, उसी पर फिर आरिफ ने इस्तीफा दे के अलग हो गए। तो किसको बोलने के लिए खड़ा किया? हमारे उत्तर प्रदेश से एक थे, अब तो जन्नत नशीन है, जियाउर रहमान अंसारी साहब। मोइन भाई, जियाउर रहमान अंसारी बड़े धुआंधार वक्ता थे, वो उनको राजीव गांधी ने खड़ा किया। जियाउर रहमान अंसारी ने मालूम क्या कहा? एक वाक्य अभी भी याद है, बाकी कहा तो बहुत अच्छी अच्छी बातें थी। एक बात उन्होंने कही कि राजीव जी, तेली और तमोलियों से कुरान की आयतों की का तर्जुमा करवाएँगे तो यही होगा जो हुआ है। ये किसकी शान में कहा था मालूम? सुप्रीम कोर्ट की, है ना? ऐसा नहीं करो, ये ठीक रास्ता नहीं। कोर्ट का मान रखिए तो हर चीज में रखिए, हमारे पक्ष में फैसला आए तो भी, हमारे खिलाफ आए तो भी। अदालत को इससे कम पर रखने से कोई फायदा ही नहीं, फिर तो देश में संविधान चलेगा ही नहीं। अदालत हमारे पक्ष में ही फैसला करे तो हम अदालत मानेंगे, ये कोई बात हुई? वरना पुतले फूंक देंगे। अदालत कोई कलेक्टर है, कप्तान है कि जिसके खिलाफ धरना प्रदर्शन करोगे? ना, नहीं, ये ठीक नहीं। धरना प्रदर्शन कार्यपालिका के खिलाफ होता है, सरकारों के खिलाफ होता है, अदालत के खिलाफ वो भी हो लिया। दूसरी बात में जिस पर मेरा मन आहत है, महादेव के अपमान पर उतने बड़े स्वर क्यों नहीं गूंजे इस नभमंडल में? क्या नहीं गूंजना चाहिए था? कि खड़ा नहीं होना चाहिए था? मैं फिर कहता हूं, जो नबी के शान में गुस्ताखी किए कर रहे हैं और जो महादेव की शान में मूर्खता कर रहे हैं, वो सब लोग जो बात ईसा ने कभी कही थी अपने अंतिम समय में कि हे प्रभु इनको माफ करना, ये नादान है, ये नहीं जानते क्या कर रहे, उनका कौन अपमान करेगा? वो मान अपमान से परे हैं। लेकिन तब कष्ट होता है, लोग मुझसे पूछते हैं, नाना प्रकार के माध्यमों से मुझसे जुड़ते हैं और मुझसे पूछते हैं कि अमिताभ जी महादेव के अपमान पर मौन क्यों रहा गया? इस प्रश्न का कोई उत्तर तो देना होगा ना समय को। आज आप चुप हो सकते हैं, कल ये उत्तर, ये प्रश्न हजारों साल पीछा करेगा।
आज भी हम पूछते हैं ना कि भीष्म आप मौन क्यों रहे थे? धृतराष्ट्र के राजमंडल में पूछते हैं ना। आज की घटना तो नहीं है। ऐसे सवाल सैकड़ों साल ज़िंदा रहते और आज मैं जिसके लिए बहस लाया वो विषय, मैं ऐसा मानता हूँ, फोड़ा शरीर में रहेगा तो किसी ना किसी अंग को विषाक्त करेगा। फोड़े का ऑपरेशन कैसे हो, शल्य क्रिया कैसे हो, ये सब लोग मिलकर तय कर लो। लेकिन फोड़े का ऑपरेशन टाला नहीं जाना चाहिए। देश आगे तब बढ़ेगा, समाज आगे तब बढ़ेगा, ये पत्थरबाजी तब रुकेगी, ये गोलीबाजी तब रुकेगी, ये सर पे कफन बाँध के निकलने की धमकियाँ तब रुकेंगी। उन बड़ी समस्याओं का समाधान करना होगा। और बोलते समय थोड़ा सा सबको संयम रखना चाहिए। मोइन भाई को एक बात याद दिला के बात खत्म कर दूँगा। एक दौर में श्रीनगर में चरार शरीफ में एक घटना घट गई। उस घटना के बाद बवाल हो गया पूरे घाटी में, बहुत दिनों तक बवाल चला। फिर सब लोग बैठे, आलिम फाजिल लोग कंप्रो में एक फार्मूला निकाला गया कि भाई ये कह दिया जाए कि नहीं आ, वो चीज खोई नहीं मिल गई। ठीक, आपका मन जिस पर राजी वही चीज अच्छी हो गया, देश ने मंजूर किया। ऐसे नाजुक मसलों पर सवाल नहीं करना चाहिए किसी को। ये मैं कह रहा हूँ खासतौर पर शिवलिंग के प्राकट्य को लेकर। चरार शरीफ को क्यों, हजरत बल को लेकर, अरे सॉरी चरार शरीफ में हजरत बल, हजरत बल को लेकर किसी ने सवाल उठाया था क्या? नहीं ना। और उठाता तो भी मैं उसकी खिलाफत करता कि अगर उन लोगों को मंजूर है कि भाई हाँ ठीक है, जो पवित्र बाल रखा है वो मिल गया, ठीक बात है, अच्छी बात है, मेरी श्रद्धा अकीदत पेश करूँगा, लेकिन फिर महादेव के लिए नहीं, ये, ये बातें नहीं होनी चाहिए। इनसे टकराव बढ़ता है, इनसे तेजाब फैलता है। और कूड़े के ढेर पर आ, मखमल का भी चद्दर डाल दो मित्र, तो भी दुर्गंध कहां जाएगी। कितनी भी अच्छी अच्छी बातें मैं कर लूं, लेकिन फोड़ा तो रहेगा ना। अच्छी बातों से फोड़े ठीक हुए होते होते तो शल्य क्रिया की जरूरत क्या थी, दवा की जरूरत क्या थी? फिर सब मिलके अच्छी अच्छी बात नहीं कर लेते और फोड़े फूंक मार देते।
हम बुलबुले हैं इसकी, फिर फोड़े फूको। गंगा जमुना, फिर फोड़े फूको। उससे फोड़ा ठीक होगा? नहीं। फोड़ा ठीक करिए, राष्ट्र का मन स्वस्थ होना चाहिए, तब राष्ट्र विकास विकास करेगा। समाज का मन स्वस्थ होना चाहिए, तब हिंदू मुस्लिम में एकजुटता आएगी। जो अवरोधक हैं वो हटने चाहिए।